हाय, मैं हूँ सुरभि, Anupam Aahar में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने fried rice. ये बहुत इजी और क्विक इंडो चाइनीज़ रेसिपी है। इससे पहले यदि फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि मेरी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अब तक आपने अगर मेरे पेज Anupam Aahar को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर दीजिए। तो चलिए fried rice बनाना हम स्टार्ट करते हैं। fried rice बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी राइस को 4-5 पानी से अच्छे से साफ धो लिया है और इसे आधा घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। फ्रेंड्स, आप कोशिश करिएगा fried rice के लिए थोड़ा सा बड़े दाने का अच्छी क्वालिटी का राइस ले लें, इससे fried rice बहुत बढ़िया बन के तैयार होंगे। अब सबसे पहले मैंने गैस पर एक बर्तन में पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच नमक और 2 चम्मच डाल देते हैं ऑयल। पानी में थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं राइस और राइस को 8 से 10 मिनट के लिए मीडियम गैस पर पकने देते हैं। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखिए, हमें राइस पूरे नहीं पकाने हैं, हमें राइस को आधा ही पकाना है। राइस को पकते हुए 8 से 10 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस बंद कर देते हैं। अब राइस को मैंने एक स्टेनर पे निकाल लिया है और उसका पूरा एक्स्ट्रा पानी छानकर अलग कर लिया है। अब इस राइस पर हम थोड़ा सा डाल देते हैं ठंडा पानी। ठंडा पानी डालने से राइस बिल्कुल खिले खिले अलग अलग बनेंगे। अब मैंने गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने रख दी है। उसमें डाल देते हैं 4 से 5 चम्मच ऑयल। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट और 1 चम्मच अदरक का पेस्ट और कुछ सेकंड इसे फ्राई कर लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक कटा हुआ इस तरह से लंबा लंबा प्याज और इसे भी 1 मिनट के लिए थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक कटी हुई गाजर, एक शिमला मिर्च, इसे भी छोटा छोटा काट लिया है, और एक कटोरी पतली पतली कटी हुई पत्ता गोभी डाल रहे हैं। इन सब वेजिटेबल्स को थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच नमक। नमक हमने बॉईल करने में भी डाला था, इसलिए यहाँ पर आधा चम्मच ही डाल रहे हैं। बाद में जब राइस बन जाएंगे तो हम इसे टेस्ट करके देख सकते हैं, अगर नमक कम लगे तो हम और ऐड कर सकते हैं। 1/4 चम्मच डाल रहे हैं काली मिर्च पाउडर। नमक और काली मिर्च को थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं।
अब इसमें डाल रहे हैं 2 चम्मच टमाटो सॉस, 2 ही चम्मच डाल रहे हैं रेड चिली सॉस। अगर आप राइस बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप रेड चिली सॉस ना डालें क्योंकि इससे थोड़ा सा स्पाइसी टेस्ट बढ़ जाएगा। 1 चम्मच डाल रहे हैं विनेगर। विनेगर से राइस में बहुत बढ़िया खट्टा टेस्ट आएगा। और यहाँ पे 2 चम्मच डाल रहे हैं सोया सॉस। फ्रेंड्स, अगर आप राइस थोड़े से लाइट कलर के रखना चाहते हैं तो आप 1 ही चम्मच सोया सॉस डालिए। इन सब सॉसेस को वेजिटेबल्स के साथ मिक्स कर लेते हैं और 1.5 से 2 मिनट के लिए इसे पकने देते हैं। वेजिटेबल्स पक गई हैं। हमें वेजिटेबल्स को भी बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, आधी थोड़ी सी कच्ची वेजिटेबल्स ही रखना है। अब इसमें हमने जो राइस बॉईल करके रखे थे वो मिला देते हैं और राइस को वेजिटेबल्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, राइस को मिक्स करने में एक बात का ध्यान रखिए, आप बिल्कुल हल्के हाथ से आप इस तरह से साइड साइड से राइस को मिलाइए ताकि राइस मिक्स करने में बिल्कुल भी टूटे ना। अब राइस और वेजिटेबल अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसे हम 2 मिनट के लिए ढककर पका देते हैं। ढक के पकाने से जो राइस में थोड़ा सा कच्चापन रह गया है वो भी पक जाएंगे और राइस में वेजिटेबल्स का फ्लेवर भी बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो इसे हम ढककर 2 मिनट के लिए सिम गैस पर पकने देते हैं। ये देखिए, fried rice बनके बिल्कुल रेडी है। लास्ट में इसमें डाल देते हैं हरे प्याज की कुछ कटी हुई पत्तियाँ और इसे अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, fried rice सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, बच्चों को fried rice बहुत पसंद होते हैं और कई बार बच्चे सब्जियां खाने में बहुत नखरे करते हैं, तो आप fried rice बनाकर उनको खूब सारी सब्जियां इसमें डालकर खिला सकती हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। जल्दी ही मिलते हैं कोई नई अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।